Hello and welcome back guys. इस चैनल पर मैं आज 7 महीने से ब्लॉग अपलोड नहीं कर रहा था, बट अब डेली इस चैनल पर ब्लॉग अपलोड होंगे, तो आप हमारे साथ बने रहिएगा। इन 7 महीनों में गाइस मैंने कई सारे एग्ज़ाम भी दिए, बोर्ड एग्ज़ाम दिया अपना, और हमारा स्कूल भी छूट गया इन 7 महीनों में। तो अब से आपको डेली ब्लॉग देखने को मिलेंगे। आज मैं अपने गांव में आया हूँ, ये शंकर जी का टेम्पल है, यहाँ घूमने आया था। और इस तरफ एक झरना है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए मैं शंकर जी से आपको दिखा देता हूँ। तो ये मंदिर है, अंदर शंकर जी हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, बने रहिएगा ब्लॉग में। तो गाइस मैं यहाँ मंदिर पे घूम चुका हूँ, अब आपको चलता हूँ लेकर झरना दिखाता हूँ। तो ये इस तरफ आप जो रोड देख रहे हैं, इस तरफ एक लास्ट में जाएंगे आप तो यहाँ इस तरफ एक झरना मिलेगा। तो चलिए आपको वहाँ पर लेकर चलते हैं, दिखाते हैं। तो गाइस ये पूरा सीन है यहाँ का। चलिए मैं आपको अपने गांव का झरना दिखाता हूँ। हम लोग यहाँ पर अक्सर डेली घूमने आते रहते हैं। और वो उस तरफ मेरा गांव है, यहाँ से एक नाला पड़ता है, तो उस नाले उस पार हमारा गांव है। तो चलिए मैं आपको लेकर चलता हूँ झरने के पास, तो वहाँ पर चल के आपको दिखाता हूँ। तो गाइस हम लोग झरना के पास आ गए हैं। आइए आपको अपने इस गांव के झरने की खूबसूरती दिखाते हैं। तो ये देख लीजिए, मेरे पीछे तरफ थोड़ा थोड़ा दिखाई दे रहा होगा। तो आइए मैं पास में चल के आपको इस झरने की खूबसूरती दिखाता हूँ, तो बने रहिएगा। आइए।
हम ऑलमोस्ट यहाँ पर पहुँच चुके हैं और यहाँ से अभी आपको एक खूबसूरती दिखाते हैं झरने की। तो ये देख लीजिए, यहाँ से पूरा झरना है। ये नदी समय बाढ़ गई है तो इसलिए झरने अभी थोड़ा कम दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए मैं आपको बैक कैमरे से एक शॉट लेकर दिखाता हूँ आपको, इस अपने झरने की खूबसूरती गांव की दिखाता हूँ। और ये दरिया है जो कि हमारे उस गांव की तरफ जाता है। तो चलिए मैं गांव की तरफ भी दिखाऊंगा आपको, तब से ये झरने की आपको खूबसूरती बैक कैमरे से दिखा देता हूँ। तो गाइस, इस झरने की खूबसूरती देखने के बाद अब हम जा रहे हैं नीचे झरने के पास, तो बने रहिएगा। ये लोग देख रहे हैं कैसे जा रहे हैं, देख रहे हैं कितना टिपिकल रास्ता है। चलिए हम भी चलते हैं, आओ यार। तो गाइस, ये रास्ता बहुत खतरनाक है, हम अभी चल रहे हैं, बट यहाँ पर आप फिसल लेंगे तो डायरेक्ट देख सकते हैं, अगर आप फिसले तो डायरेक्ट यहाँ दरिया में जाएंगे। तो यहाँ पर हम ध्यान से चलते हैं। तो गाइस हम उतर रहे हैं इसको। तो गाइस ये हम नीचे आ गए और इधर दरिया है और ये हमारा झरना है, देख सकते हैं। और इस समय तो कुछ खास दिखाई नहीं देगा क्योंकि बाढ़ आई हुई है, तो पूरा ज़्यादातर झरना डूबा हुआ है। तो चलिए हम, वो हमारी नाव खड़ी हुई है, अब हम जाएंगे उस नाव पर सवारी करेंगे, नाव को घूमेंगे और शायद हम लोग वहाँ बीच में जाएंगे, उस तरफ जो झरना आ रहा है उस तरफ हम जाएंगे। तो चलिए मैं अपने नाव के पास चलता हूँ और फिर उस वहाँ पर बैठकर आगे चलेंगे। तो गाइस ये हमारी नाव है, अब हम नाव पर सवार होकर अब हम जाएंगे उस तरफ, आप जो झरना देख रहे हैं उस तरफ जाएंगे और वहां से बहते हुए हम अपने गांव की तरफ उस दरिया में दरिया पल्ले ही चले जाएंगे। तो बने रहिएगा, चल रहे हैं। इधर करो यार ना, आराम से जेडी गुरु।
गाइस हम आ गए नाव पर, तो ये देख सकते हैं अब हम चल दिए और वो हमारा भाई खे रहा है, नाव चला रहा है। अब हम नाव से उतरे हैं गाइस, अब हम लोग जा रहे हैं नदी के किनारे। तो गाइस अब हम झरने के बीचों बीच जा रहे हैं, देख रहे हैं ये झरना आ रहा है हम लोगों के पास में। गाइस हम लोग झरने के बीचों बीच जा रहे हैं, तो बने रहिएगा। चलिए आपको खूबसूरती दिखाता हूँ। गाइस हम लोग झरने के पास आ गए हैं और यहाँ पर आने के बाद मज़ा बहुत आ रहा है, तो बने रहिएगा। बैक कैमरे से हम खूबसूरती दिखाते हैं आपको। गाइस अब हम बीच दरिया में आ गए हैं, ये उस तरफ हमारा किनारा है और हम यहाँ पर आ गए हैं, बीच दरिया में जा रहे हैं। तो गाइस यहाँ पर नाव हमारी पीछे की तरफ आ रही है क्योंकि उधर से काफ़ी ज़्यादा बहाव है, उधर झरना है और नीचे की तरफ काफ़ी ज़्यादा बहाव है। फिर भी हम कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ तक हम जाएं, नहीं तो उस पार हम चले जाएंगे पत्थर के पास में, फिर वहाँ से जाएंगे उस तरफ। तो देखते रहिए नज़ारा, मज़ा लीजिए। हम झरने के पास जा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। और ये हमारे भाई लोग हैं, ये नाव चला रहे हैं, ये जेडी सर हैं हमारे। बैठे रहिए जेडी सर, हम लोग चल रहे हैं। गाइस हम लोग यहाँ पर झरना के काफ़ी करीब आ चुके हैं। जैसा कि देख रहे हैं आप, ये झरना है और हम इस झरने के काफ़ी करीब आ चुके हैं। तो चलिए हम लोग चल रहे हैं बीच में झरने की, कोशिश करेंगे कि झरने के पास में चला जाए, क्योंकि उस तरफ झरना है और उधर से ही बहाव इस तरफ आ रहा है और हम झरने के अपोजिट साइड चल रहे हैं, तो इसलिए वो जो हमारी नाव है हम बहाव के साथ ही चले जा रहे हैं। तो थोड़ा कोशिश करेंगे कि झरना के पास जाएंगे, नहीं तो उस पार पत्थर के पास जाकर वहाँ पर जाएंगे, आपको खूबसूरती दिखानेंगे। तो बने रहिएगा, चलते हैं झरने के पास। पकड़े रहे यार आराम से।
अरे गिराबी डाल देना।
बांध यार। तो गाइस हम इस पार आ चुके हैं और आपको चलिए झरने का नज़ारा दिखाते हैं। और शायद आप वहाँ पर देख सकते हैं हमारे इंडिया का तिरंगा लहरा रहा है। आपको यहाँ से शायद नहीं दिखाई दे रहा होगा, चलिए मैं पास में चल के आपको दिखाऊंगा। फिलहाल आपको बैक कैमरे से इस झरने का नज़ारा दिखाता हूँ। तो चलिए मैं बैक कैमरा करता हूँ। गाइस इस झरने की खूबसूरती आप देख रहे हैं, तो एक बार देख लीजिए। हम झरने के काफ़ी करीब आ चुके हैं और हमने अपना नाव यहाँ पर बांध दिया है। ये भाई पकड़ कर बैठा हुआ है नाव, क्योंकि नाव यहाँ पर बांधने लायक है नहीं, तो बांधने लायक नाव है नहीं, तो इसलिए वह बह सकती है, इसलिए भाई वहाँ पर नाव पकड़ कर बैठा हुआ है। और चलिए मैं आपको तिरंगे की तरफ लेकर चलता हूँ, जहाँ की अपने इंडिया का फ्लैग बड़े ही शान से लहरा रहा है। आइए मैं आपको दिखाता हूँ। हम अपने नदी इस पार आए हैं, अपने पार से इस पार आए हैं, जिसका नाम है शाहपुर कला। शाहपुर कला का यहाँ pathpar है गाइस। और आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि जहाँ झरना अपना इंडिया का तिरंगा लहरा रहा है। इस झरने के बीचों बीच गाइस अपने इंडिया का तिरंगा लहरा रहा है। आइए देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पर अपने झरने का बीचों बीच ये अपने इंडिया का तिरंगा लहरा रहा है। चलिए मैं पास में चल के आपको दिखाता हूँ और इस खूबसूरती का नज़ारा लेते रहिए आप। आइए हम पास में चलते हैं काफ़ी झरने के पास में, और फिर उसके बाद चलेंगे हम अपने इंडिया का तिरंगे के पास में, देखेंगे वहाँ पर। तो गाइस ये देख सकते हैं आप। गाइस चलिए दिखाता हूँ आपको। तो गाइस यहाँ से काफ़ी बहुत ही बहुत अच्छा व्यू आ रहा है यहाँ से। तो चलिए आपको दिखाता हूँ। ये देखिए कितना शानदार व्यू आ रहा है यहाँ से, पूरा झरना यहाँ से दिखाई दे रहा है। बहुत ही अच्छा शानदार व्यू आ रहा है इस झरने से। गाइस ये यहाँ पर झरना जो है बहुत ही अच्छा शानदार व्यू आ रहा है। चलिए मैं आपको झरने के पास में लेकर चलता हूँ, फिर उसके बाद चलेंगे अपने तिरंगे के पास में। तो आइए यहाँ झरना का पास में आ गए हैं हम।
तो गाइस ये देख सकते हैं, ये यहाँ से झरना गिर रहा है और हम यहाँ लास्ट पत्थर पर खड़े हुए हैं, यहीं से झरना चालू है। अगर हम यहाँ से फिसले गाइस तो चले जाएंगे झरने के साथ में। और झरना का बहाव इतना तेज है कि यहाँ पर कोई थम नहीं सकता, इसीलिए हमने अपने नाव को रोकने के लिए एक बंदे को बिठा कर रखा है ताकि नाव बह न जाए। वहाँ से बांधने लायक वहाँ नाव कुछ है नहीं, तो हमने इसलिए नाव को वहाँ पर रोक कर रखा है ताकि नाव हमारा बह न जाए। आइए हम अपनों आपको बैक कैमरे से इस खूबसूरती नज़ारे को दिखाते हैं। गाइस हम झरने के पास आए थे और यहाँ पर खूबसूरत नज़ारा देखे और साथ ही में एक चीज़ और देखा, यहाँ पर आप देख सकते हैं वो तिरंगा दिखाई दे रहा है। चलिए हम तिरंगे के पास चलते हैं और आपको दिखाता हूँ। और ये खूबसूरत नज़ारा देख लीजिए, हमारे गांव pathpar का है और ये झरना है जो देख सकते हैं। गाइस फाइनली हम आ गए, ये तिरंगा लहरा रहा है, आप देख रहे हैं, ये झरने के बीचों बीच में है। आपको चलिए सिंगल वीडियो लेकर दिखाएंगे इसका। झरने के बीचों बीच में है, ये हमारे देश का तिरंगा लहरा रहा है। आइए थोड़ा पास में चलते हैं और ये देख सकते हैं, ये झरने के बीचों बीच में तिरंगा लहरा रहा है और ये पूरा यहाँ सारा झरना है। यहाँ पर मने ज़्यादा लोग नहीं आते जाते हैं। और इसी के साइड, झरने की साइड में यहाँ पर मेजा रोड की NTPC बनती हुई आपको दिखाई दे रही होगी। और ये दरिया उधर की तरफ से आ रहा है और ये देख सकते हैं कितना खूबसूरत नज़ारा है यहाँ का। और यहाँ पर आप आओगे तो आपके मन की शांति, संपूर्ण शांति मिलेगी आपको मन को। तो चलिए एक बार बैक कैमरा शूट करो।
गाइस यहाँ पर देख सकते हैं अपने भारत का तिरंगा कितनी खूबसूरती से लहरा रहा है और ये झरने के बीचों बीच में लगाया गया है और यहाँ पर इतना खूबसूरत लगता है कि यहाँ पर देखकर आप आएंगे और बैठकर देखते रहेंगे और देखते ही रह जाएंगे। तो चलिए अब यहाँ पर हम घूम चुके हैं और अब हम चलते हैं अपने नाव की तरफ वापस। और फिर उसके बाद टाइम भी ज़्यादा हो गया है, घर वाले भी फ़ोन कर रहे हैं कि कहाँ पर हो कहाँ पर नहीं, तो इसलिए अब हम वापस जा रहे हैं अपने घर। तो आपको ये नज़ारा दिखाते हुए चलिए हम अपने नाव की तरफ चलते हैं। गाइस यहाँ पर आप लोग आओगे तो आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा, क्योंकि ये झरना आप देखेंगे तो उस साइड में हम उस पार से इस पार आए हुए हैं अपने नाव से। तो चलिए दिखाता हूँ। गाइस फाइनली हम अपने नाव के पास में आ चुके हैं। ये हमारा नाव है। अब इस पर बैठकर हम उस पार जाएंगे, क्योंकि हम उस पार से ही इस पार आए थे ये झरना देखने। और वहाँ पर हमको एक तिरंगा दिखाई दे रहा था, वहाँ की खूबसूरती देखने हम लोग आए थे। अब वहाँ पर हम देख चुके हैं और ये आप लोग देख सकते हैं ये पूरा झरना है, इसी को हम देखने आए थे। और अब हम अपने नाव पर चढ़ रहे हैं, फिर उसके बाद चलेंगे अपने उस पार। तो गाइस हम नाव में बैठ चुके हैं। ये भाई हमारा नाव चला रहा है। इधर सारे पत्थर हैं, अगर नाव थोड़ा सा भी इधर उधर हुआ तो नाव, ये देख सकते हैं पास में ही पत्थर है, अगर थोड़ा सा इधर उधर हुआ नाव फूट सकती है। और वो बीच में आपको पत्थर दिखाई दे रहा होगा, वो बीच में भी पत्थर है। अभी पूरे तरह पानी नहीं आया तो इसलिए थोड़े थोड़े जो बड़े बड़े पत्थर हैं वो अभी दिखाई दे रहे हैं। तो गाइस अब हम यहाँ से अपने पार चलेंगे उस पार, और उस पार से चलेंगे अपने गांव। उधर हमारा गांव है दरिया में। तो हम लोग क्या काम करेंगे गाइस, ये जो आपको पीछे दरिया दिखाई दे रहा है, हम इस दरिया के बीचों बीच अपनी नाव लेकर जाएंगे और वहां से हम नाव चलाना बंद कर देंगे। हम अपनी नाव को नहीं चलाएंगे क्योंकि वो जो दरिया है उस तरफ से आ रहा है और हमारे गांव की तरफ ही जाएगा, तो बहाव काफ़ी ज़्यादा है इस दरिया का, इसलिए हम लोग इस दरिया में नाव का वो ले जाएंगे और काफ़ी मज़ा आएगा गाइस हम लोगों को, क्योंकि यहाँ पर बहुत दरिया उछाल मारती है। और अब हमारा नाव उछलने लगा है, ये देख सकते हैं। अब इस दरिया से हम लोग यहाँ पर नाव चलाना बंद कर देंगे और नाव हमारी ऑटोमेटिक उस तरफ बहाव की तरफ खींची चली जाएगी। तो गाइस ये देख सकते हैं ये हमारी नाव चलने लगी है। जेडी गाइस यहाँ पर पानी आ रहा है नाव में।
गाइस ये पीछे देख सकते हैं पूरा झरना इधर ही आ रहा है और बीच झरने में हैं अभी हम। बहुत ही डर लग रहा है यहाँ पर, क्योंकि थोड़ी सी भी गलती हुई तो दुर्घटना हो सकता है, इसलिए ये जेडी सर हैं हमारे पीछे, बहुत शांत बैठे हुए हैं, बहुत डर रहे हैं। देख सकते हैं ये पीछे बहुत शांत बैठे हुए हैं और हम ये बीच नाव में है, बीच दरिया में देख सकते हैं, ना उधर ही है और ना इस तरफ है, बीच दरिया में है। और हमारी नाव बीच दरिया से अब इस तरफ जा रही है, उस गांव की तरफ जो कि हमारा गांव है, बेनीपुर के नाम से जाना जाता है। अब हम अपने गांव में जाएंगे। काफ़ी ज़्यादा शाम भी हो चुकी है, मम्मी का कॉल आ रहा था कि कहाँ पर है कहाँ पर नहीं, तो इसलिए अब हम लोग जा रहे हैं घर पर। और तो गाइस आज के ब्लॉग में इतना ही। आज हम अपने गांव के एक टेंपल है वहां पर घूमने आए थे और उसी के जस्ट बगल में ही एक झरना है, तो उस झरने को घूमने आए थे। साथ ही में हमें झरने के बीचों बीच अपने तिरंगा लहराता हुआ दिख गया, तो वहाँ पर भी हम घूमने गए। फिर उसके बाद अब लौटे हैं, काफ़ी ज़्यादा शाम हो गई, शाम को 7 बज रहे हैं, तो अब हम अपने घर जा रहे हैं। ये देख सकते हैं इस दोनों तरफ दरिया है। तो फिर मिलेंगे अगली ब्लॉग में। आज के ब्लॉग में इतना ही। ब्लॉग में कंटिन्यू देखने रहिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।